Hello दोस्तों, welcome to my channel plants for gardening में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आप लोगों से बात करूँगी Money plant की केयर के बारे में, क्योंकि ये plant हर किसी के घर में पाया जाता है। आप लोग लगाते हैं, बहुत शौक़ से लगाते हैं और घर चाहे जितना किसी का छोटा हो, लेकिन Money plant मैंने देखा है हर घर में लगा होता है, चाहे छोटे से पॉट में लगा हो। कुछ लोग इसको अंदर भी लगाते हैं, मतलब इंडोर भी लगाते हैं, बोतल में पानी भर के या छोटे से पॉट में, कैसे भी मतलब हो वो लगाते हैं। मतलब हर जगह पाया जाता है, हर घर में पाया जाता है ये Money plant. और इसमें देखिए एक वैरायटी ये छोटे पत्ते हैं और एक मैंने देखा बहुत बड़े-बड़े यही पेड़ होता है, लेकिन इसको लगाने का अलग-अलग तरीका होता है। जैसे ज़मीन में बहुत लोग लगा देते हैं तो इसके पत्ते बहुत बड़े हो जाते हैं, कुछ न्यूट्रिशन ज़मीन से मिल जाते हैं, इस वजह से जो है इनके पत्ते बड़े हो जाते हैं। हम लोग गमले में लगाते हैं तो मीडियम साइज़ के पत्ते निकलते हैं। तो ये मत समझिएगा कि वो Money plant अलग होता है, ये अलग होता है। होते सब एक ही है, लेकिन लगाने का तरीका अलग होता है। गमले में देखिए लगाएंगे तो उसकी ग्रोथ अलग होगी और ज़मीन में लगाएंगे तो उसकी ग्रोथ अलग होती है, बस फ़र्क इतना होता है। आज मैं इसकी कंप्लीट केयर बताऊंगी और इसके बारे में मैंने पहले video नहीं डाला, शायद एक बार डाला है, बहुत पहले डाला है और पहली बार मैं इसकी केयर बताने जा रही हूँ अपने चैनल पे। तो Money plant का जो आ, केयर होती है दोस्तों बहुत आसान होती है, बहुत ईज़िली ग्रोथ करने वाला plant होता है। और मैं आपको एक बात और बता देती हूँ कि इसको लगाना बहुत आसान होता है। चाहे आप इसको जो है मिट्टी में लगाइए, चाहे पानी में लगाइए, पानी की जो बोतल होती है उसमें भी आप एक टहनी इसकी तोड़ के लगा सकते हैं। बहुत आसानी से ग्रो करने वाला ये plant होता है। मेरे पास तो बहुत सारा Money plant लगा था। मैंने गर्मियों में मई जून की जब गर्मी पड़ती है तब इसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, तो मैंने ये हटा दिया था बिल्कुल, मतलब पूरा एकदम जो है मैंने ख़त्म कर दिया था Money plant अपने यहाँ से, टेरिस पे ला के सारे गमले रख दिए थे ऐसे ही। लेकिन जो है जब बारिश हुई है, ये बारिश में इतनी ज़्यादा ग्रोथ कर गया है हर गमले में, जहाँ जहाँ पे मैंने लगाया था उसमें एक दो टहनियाँ रह गई होंगी तो ये अपने आप ही ग्रोथ कर गया। मैंने चाहा नहीं था कि Money plant लगे क्योंकि बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता, हर साल यही हालत होती है। मैंने पहले video डाला है, आप लोगों को दिखाया है कि कितनी हालत ख़राब हो जाती मई जून की गर्मी में। तो कह सकते हैं कि जो है ये समर सीज़न का जो है plant होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा जब जलने वाली सनलाइट मिलने लगती है तब इसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। यहाँ तक कि इसके पत्ते बिल्कुल जल जाते हैं, ब्राउन हो जाते हैं बिल्कुल।
आ, मतलब पापड़ बन जाते हैं। तो इसकी हालत मैंने पहले भी दिखाया है आपको। तो वही plant है ये, मैंने पॉट ऊपर रख दिया था टेरिस पे, तो अब इसमें देखिए ग्रोथ भी हो रही है। तो आज मैं आप लोगों को केयर बताती हूँ। तो सबसे पहले आप इसको कटिंग से भी तैयार कर सकते हैं और नर्सरी से भी ला सकते हैं, और लाने के बाद इसको आप लगा सकते हैं मिट्टी। मिट्टी बनाने के लिए आपको करना क्या है, इसकी मिट्टी जब भी बनाइए थोड़ा सा मॉइस्चर होल्ड करने वाली मिट्टी बनाइए, ताकि जो है इसमें इसकी ग्रोथ इतनी अच्छी होती है कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। जो भी Money plant के पेड़ मिट्टी में लगाते हैं उसकी मिट्टी थोड़ा सा मॉइस्चर होल्ड करने वाली हो, मतलब जो है बहुत ज़्यादा अगर पानी इसमें डालते रहेंगे आप लोग, डेली पानी डालेंगे तो ये गलता भी बहुत जल्दी है। इसीलिए जो है जब भी मिट्टी बनाइए तो एक भाग आप बालू मिट्टी ले लीजिए, एक भाग आप ले लीजिए कोकोपीट अगर है, और एक भाग आप ले लीजिए गार्डन सॉइल, एक भाग आप ले लीजिए गोबर की खाद। गोबर की खाद इसलिए मैं कह रही हूँ क्योंकि ये लीव्स लविंग plant है, इसलिए गोबर की खाद को मिलाना बहुत ज़रूरी होता है। लीव्स लविंग जो plant होते हैं उनको नाइट्रोजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो आप जो है ये चार चीज़ें मिला के इसको लगा सकते हैं। तो मिट्टी में पानी बिल्कुल रुकना नहीं चाहिए, वेल ड्रेन मिट्टी होनी चाहिए इसके लिए, बहुत वेल ड्रेन मिट्टी होनी चाहिए, भुरभुरी एकदम होनी चाहिए। तो मिट्टी बनाते समय आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। पॉट आपको कोई भी लेना है, आप गमला मिट्टी का भी ले सकते हैं, प्लास्टिक का भी ले सकते हैं। मैंने देखा है ये सभी गमलों में चल जाता है। आप चाहे मिट्टी के गमले में लगाइए, प्लास्टिक के गमले में लगाइए, छोटे में लगाइए, बड़े में लगाइए, जैसे भी लगाइए, ये plant ग्रोथ कर जाता है। मतलब आप छोटा सा गमला लीजिए, मतलब एक इंच दो इंच के गमले में भी इसको लगाएंगे तो भी ये चलेगा। प्लास्टिक के छोटे छोटे गमले आते हैं उसमें भी लगाएंगे तब भी चलेगा। मतलब हर तरीके से ये चल जाता है, बहुत इजी टू ग्रो plant है। मेरे पास इसका कलेक्शन काफ़ी ज़्यादा है, कभी उसका अलग video में बनाऊंगी। ये टेरिस पे रखा हुआ है इसलिए थोड़ा सा इसमें इस फंगल लग गया है। अब मैं इसमें नीम का जो फर्टिलाइज़र डाला जाता है वो मैं डालूँगी। तो गमला आप कोई सा भी लीजिए, देखिए छोटा सा गमला है, मैंने बनाया था डिब्बे का, जो राशन रखने वाले डिब्बे नहीं आते वो मैंने काट के बनाया था, उसमें भी लगा हुआ था, तो इसमें भी देखिए बारिश में ग्रोथ कर गया। मतलब कहने का ये है कि गमले का कोई इशू नहीं होता, आपके पास जैसा भी है जो भी है आप उसमें इसको लगा सकते हैं बहुत आसानी से। कभी-कभी क्या होता है, हम लोग जो है जो मिट्टी होती है हार्ड मिट्टी में भी इसको लगा के मैंने देखा है तो उसमें भी ये ग्रोथ कर जाता है। तो हर तरीके से लग जाता, बहुत इजी टू ग्रो plant होता है ये, आप कैसे भी इसको लगा सकते हैं। अब मैं बात करती हूँ कि ये सनलाइट का plant, मतलब ये कह लीजिए कि ये तीन से चार घंटे की सनलाइट तो इसे मिलनी चाहिए, लेकिन जब मई जून की गर्मी आती है, जब उसमें धूप जो निकलती है उससे इसको बचाना चाहिए, क्योंकि मेरा हर साल जो है मई जून की गर्मी में Money plant बिल्कुल ख़राब हो जाता है, क्योंकि ओपन एरिया में रहता है, बिल्कुल डायरेक्ट सनलाइट पड़ती है।
इतनी ज़्यादा सनलाइट पड़ती है कि दो घंटे की सनलाइट में भी इसकी हालत इतनी ख़राब हो जाती है, पूरे पत्ते एकदम ब्राउन हो जाते हैं। तो यूँ कह लीजिए कि तीन से चार घंटे की सनलाइट इसको मिल जाए तब भी ये बहुत अच्छा ग्रोथ करता है। अगर मई जून की गर्मी के बाद आप रखते हैं सनलाइट में तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा। ये टेरिस पे रखा हुआ है। अब देखिए इस टाइम पे बारिश होके और सितंबर चल रहा है और इसकी ग्रोथ अच्छी हो रही, मतलब इस टाइम इसको धूप में भी हम रखे हैं, पूरी सनलाइट इसको मिल रही है, तब भी ये चल रहा है बढ़िया सा। और जो है मई जून की सनलाइट से बस इसको थोड़ा सा बचाना पड़ता है। और अब बात करते हैं कि इसको पानी कैसे देना। देखिए पानी अगर बहुत ज़्यादा गर्मी होती है तब इसको एक टाइम पानी देना ही पड़ता है, लेकिन जब जो है बारिश के बाद का मौसम होता है, जिस जो इस समय चल रहा है, तो इस टाइम पे अगर आप एक दो दिन पानी नहीं भी डालेंगे तब भी ये plant अच्छा ग्रोथ करता है। मैंने देखा है कि दो दिन अगर पानी ना डालिए तब भी ये plant कोई प्रॉब्लम नहीं करता, इसके पत्ते वैसे ही रहेंगे जैसे हैं, क्योंकि ये इतना घना बन जाता है तो नीचे की जो मिट्टी होती है गमले की वो जल्दी ड्राई नहीं होती, हल्का सा मॉइस्चर अगर बना रहता है तो हमेशा ये तीन चार दिन बिना पानी के भी चल जाता है। अगर आप भर भर के पानी डेली डालेंगे तब भी ये ख़राब हो जाएगा, गल जाएगा, अंदर से रूट्स जो होती है वो गल जाता है। तो इस बात का भी ध्यान रखना है कि दिन भर में बस एक बार पानी देना है आपको, और फिर इसको डेली नहीं देना, मतलब एक दो दिन छोड़ के पानी गैपिंग करके दीजिए, तो ये अच्छी ग्रोथ करता रहता है। अब बात करते हैं इसमें फर्टिलाइज़र कौन सा डाला जाता है। तो मैं फर्टिलाइज़र की बात करूंगी तो सबसे ज़्यादा इसमें नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है, जैसे कि गोबर की खाद आप दे दीजिए, डीएपी भी दे सकते हैं, डीएपी में नाइट्रोजन होता है वो भी दे सकते हैं इसमें। तो नाइट्रोजन वाली जो भी खाद होती हैं वो सारी खाद आप इसमें पंद्रह दिन पे आप दे सकते हैं या फिर एक महीने पे एक बार दे सकते हैं, जैसे भी देना है। सितंबर में दे दीजिए, इस टाइम पे भी दे सकते हैं। और वैसे जब इसका सीज़न शुरू होता है उधर मान के चलिए मार्च के बाद का, तब दे दीजिए, क्योंकि इसकी ग्रोथ का टाइम उस टाइम चल शुरू होता है मार्च के बाद, तब इसको जो है खाद थोड़ा सा देना पड़ता है। तो नाइट्रोजन वाली कोई भी खाद हो तो आप लोग उसको दे सकते हैं। अब बात करती हूँ कि ये कटिंग से कैसे तैयार होता है। सभी को पता है ये कटिंग से बहुत आसानी से तैयार हो जाता है। आप कोई भी टहनी इसकी काट लीजिए, तोड़ लीजिए, जहाँ से रूट्स निकलती हैं वहाँ से इसको लगा दीजिए और ये बहुत आसानी से तैयार हो जाता है। मतलब इसको आप बोतल में पानी भर के भी रख सकती हैं कमरे में, और जो है मिट्टी में दबानी है तो मिट्टी में भी जहाँ से रूट्स इसकी हल्की सी निकलती है वहाँ से आप लगा सकते हैं। तो कटिंग से बहुत आसानी से तैयार हो जाता है। इसको कटिंग से लगाना इतना आसान होता है कि आप इसकी कटिंग थोड़ी सी काट के चार पांच काट लीजिए और रख दीजिए बोतल में थोड़ा सा पानी भर के, तब भी इसकी रूट्स निकल आती हैं। मैंने बहुत पहले लगाया था और मैंने देखा है कि कैसे भी इस plant को लगाइए, ये plant हर तरीके से ग्रोथ करता है। अब तो मैंने जो है अपना जो Money plant जितना कलेक्शन था मैंने हटा दिया था, बिल्कुल नहीं रखा था। और ये सारा जो कलेक्शन है ये मानसून में ग्रोथ कर गया, तो मुझे बहुत अच्छा लगा देख के। मैंने सोचा आज आपको थोड़ी सी इसकी केयर बताते हैं ताकि आप लोग जो है इसी तरह लगाइए। और जो लोग पहली बार लगा रहे हैं उनको भी कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए। अगर आपको केयर नहीं पता होगा तो आप Money plant पेड़ नहीं लगा सकते हैं और वो ख़राब हो जाएगा। तो ये थी कुछ बातें Money plant की केयर के बारे में। आपको कैसा लगा वीडियो? वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो आज का वीडियो यहीं रोकती हूँ, चलती हूँ, मिलती हूँ अगले video में कोई नई जानकारी के साथ, कोई नया टॉपिक को लेकर। दोस्तों तब तक के लिए आप अपना बहुत सारा ध्यान रखिए और बहुत सारा ख्याल रखिए। तो ओके फ्रेंड, बाय।